तो हेलो फ्रेंड्स, आ चुके हैं एक नई वीडियो के साथ वापस। और आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। अगर आप एक यूट्यूबर हो तो आपको डेली एक थंबनेल की ज़रूरत पड़ती है अगर आप डेली वीडियो अपलोड करते हो तो। बट अट्रैक्टिव थंबनेल बनाने के लिए आपको सबसे पहले जो पॉइंट होता है वो आपको PNG image की ज़रूरत पड़ती है। अगर आपके पास एक PNG image होता है किसी भी कंटेंट का तो आप उस कंटेंट का अच्छे से थंबनेल बना सकते हैं, बहुत ही अट्रैक्टिव थंबनेल बना सकते हैं। बट अक्सर आपके पास कई बार फ़ोटोज़ तो होते हैं बट उसका PNG नहीं होता है, तो आप किस प्रकार से फ़ोटो को PNG में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, क्योंकि आपको यहाँ पे टेक और टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो देखने को मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम बैकग्राउंड इरेजर है। आप उस ऐप को प्ले स्टोर से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, या तो मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया हूँ, आप उसको वहाँ से क्लिक करके बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऐप को डाउनलोड करने के बाद सिंपली से आपको उस ऐप को ओपन कर लेना है। जैसे कि मैं ऐप को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं लोड ये फ़ोटो पे आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। तो आपको जिस फ़ोटो का PNG बनाना है फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं कोई भी एक फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अगर मुझे इस फ़ोटो को PNG बनाना है तो मैं इस फ़ोटो को सिलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ से पे बहुत सारा ऑप्शन हो जाएगा। तो देख सकते हैं अगर ऑटो पे क्लिक करते हैं तो आपको थोड़ा कट करने में बहुत ही आसानी होता है। तो जैसे कि मैं ऑटो पे क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद आपको साइड में एक कर्सर लेके जाना है। जहाँ जहाँ आप कर्सर लेके जाओगे वहाँ वहाँ आपका बैकग्राउंड इरेज होता जाएगा। तो जैसे कि मैं दिखा देता हूँ, पहले इधर करता हूँ, उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे मेरा बैकग्राउंड इरेज हो चुका है। इस प्रकार से आप पूरा बैकग्राउंड को इरेज कर सकते हैं। जो बाकी है इसको आप दूसरे टूल से भी कर सकते हैं। और अगर आपका गलती से दूसरे इरेज हो जाता है तो यहाँ पे देख सकते हैं इस पर क्लिक कर देंगे तो फिर वापस आ जाएगा। और इसके बाद आपको मैजिक ऑप्शन दिख रहा होगा, मैजिक वाले पे क्लिक करेंगे तो आपको जिधर आपका कर्सर इरेज करेंगे उधर डायरेक्ट इरेज हो जाएगा। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं डायरेक्ट इरेज हो जाएगा इससे मैजिक वाले से। तो इस प्रकार से आप अच्छी तरीके से इसको इरेज कर सकते हैं। जैसे कि मैं एग्जांपल के लिए जल्दी जल्दी में किसी भी तरह से करके दिखा देता हूँ।
होने के बाद अगर आपका बैकग्राउंड सही सीरियस हो जाता है तो आपको सिंपली डन वाले पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके जो फ़ोटोज़ की बैकग्राउंड में जो भी है वो इरेज हो जाएगा, तो बस आपका फ़ोटो बचेगा और उसको आपको यहाँ से सेव कर लेना है। सेव करने के बाद आपका जो फ़ोटो है वो PNG में कन्वर्ट हो गया है। तो सिंपली मैं इसको दिखा देता हूँ किस प्रकार से ये वर्क होता है। तो मैं अपने पिक्सआर्ट को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद कोई भी एक फ़ोटो को ले लेता हूँ और देखता हूँ कि अगर PNG सही तरीके से वर्क करता है कि नहीं करता है। मैं उस फ़ोटो को ऐड कर लेता हूँ। तो जैसे कि ये मैं फ़ोटो इरेज किया था तो फ़ोटो को ऐड कर लेता हूँ, उसके बाद देखते हैं। तो जैसे कि देख सकते हैं फ़ोटो का बैकग्राउंड बिल्कुल भी इरेज हो चुका है और ये एक अच्छी PNG की तरह बन चुका है। मैं जल्दबाजी में इधर सही से नहीं किया हूँ, बट एग्जाम्पल के तौर के पे आप लोगों को दिखा दिया हूँ कि ये किस प्रकार से वर्क करता है। तो ऐसे आप किसी भी फ़ोटो को PNG में आसानी से कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आई होप वीडियो पसंद आई होगा। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, क्योंकि इसी प्रकार की वीडियो आपको डेली यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी।